गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं हूं टी एस मीणा, टी एस एकेडमी में आपका स्वागत है। चलो तो आज मैं आपको
चलो तो आज से अपन स्टार्ट करेंगे <clears throat> simplification. ठीक है, simplification simplification एक सिंपल टॉपिक है जो बेसिक से, बिल्कुल अपन बेसिक से पढ़ेंगे। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं अपन। तो इसमें क्या रहता है कि सबसे पहले सबसे पहले अपन पढ़ते हैं कि इसमें एक बोर्ड मास का बोर्ड मास का बोर्ड मास का यूज़ होता है। ठीक है, बोर्ड मास का यूज़ होता है। ठीक, बोर्ड मास का मतलब होता है इसमें सबसे पहले आता है ब्रैकेट में, फिर आता है ऑफ में, फिर आता है डिवाइड में, फिर मल्टीप्लिकेशन, उसके बाद में एडिशन और सब्ट्रैक्शन। ठीक, इस बोर्ड का मतलब होता है जैसे अपना ब्रैकेट, इस ब्रैकेट में भी लेते हैं बाहर वाला ब्रैकेट। ठीक है, इस ब्रैकेट में भी बाहर वाला, उसके बाद में आता है आपका छोटा ब्रैकेट, उसके बाद में आता है मझिला कोष्टक, उसके बाद में आता है बड़ा वाला। ठीक है, ठीक, मैंने क्या कहा था सिंप्ली सिंप्ली simplification में simplification में बोर्ड मास का यूज़ करते हैं। ठीक है, इस बी का मतलब होता है ब्रैकेट। सबसे पहले ब्रैकेट, सबसे छोटा वाला ब्रैकेट लेते हैं और वो भी बाहर वाला, इसको सोल्व करते हैं। इसके बाद में आता है ब्रैकेट छोटा वाला, उसके बाद में आता है मझिला वाला, उसके बाद में आता है बड़ा ब्रैकेट। ठीक, और इस ओ का मतलब होता है ऑफ वाला, ठीक, ऑफ या फिर का वाला, इसको सोल्व करते हैं। उसके बाद में आता है डिवाइड यानी भाग का, ठीक है, उसके बाद में आता है डिवाइड का, ठीक, उसके बाद में होता है गुणा का, ठीक है, उसके बाद में आता है एडिक्शन का यानी जोड़ का, उसके बाद में आता है सब्ट्रैक्शन यानी माइनस का। ठीक, ठीक है, देखो सिंपली simplification में बोर्ड मास का यूज़ करते हैं, इसका ब्रैकेट का, ऑफ का, डिवाइड का, मल्टीप्लिकेशन मल्टीप्लिकेशन का और एडिक्शन का और सब्ट्रैक्शन का। ठीक, ठीक है, जैसे अपने पास क्वेश्चन है, अपने पास कोई सा भी क्वेश्चन है, जैसे अपने पास क्वेश्चन है कि टू प्लस थ्री माइनस फाइव, ठीक, कोष्टक का, उसके बाद में आता है फिर डिवाइड का, उसके बाद में आता है टू का, उसके बाद प्लस फाइव माइनस टू। तो अपन सबसे पहले इस ब्रैकेट को सोल्व करेंगे, ठीक, जो आंसर आएगा उसको डिवाइड करेंगे, फिर अपने बाद आता है प्लस का, उसके बाद में माइनस का। ठीक, ठीक है, अब देखो अपन क्या करते हैं, जैसे अपन एक क्वेश्चन लेते हैं, ठीक।
ठीक है, ठीक। अपन जैसे एक क्वेश्चन ले लेते हैं, इसको सोल्व करेंगे तो सबसे पहले क्या करेंगे, ब्रैकेट को, तो टू प्लस माइनस टू, फिर यहाँ आएगा डिवाइड टू प्लस यहाँ आएगा फाइव माइनस टू। तो इस सबसे पहले अपन ने ब्रैकेट सोल्व कर लिया, उसके बाद में आता है भाग का, इसमें भाग करो तो कितना आएगा, plus minus two upon two, इसको अपॉन में लिया है माइनस प्लस माइनस टू, ठीक है, two minus one plus plus five minus two, ठीक। देखिए इन दोनों को जोड़ लो, पहले क्या था एडिक्शन, दोनों को सात, फिर ये माइनस माइनस ऐड हो जाएगा और माइनस का कितना थ्री, ये कितना आएगा फोर, ठीक। ये तो हो गया बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट, ठीक। अब अपने पास एक क्वेश्चन आता है, अपने पास एक क्वेश्चन आता है जैसे ए ए अपॉन बी, ठीक, ए ए अपॉन बी, इस क्वेश्चन को कैसे सोल्व करेंगे, ठीक। तो अपन क्या करेंगे, इसको ऐसे करेंगे, इसमें ए पूर्णांक ए बाई बी, इसको ऐसे पढ़ते हैं, कैसे पढ़ते हैं, ए पूर्णांक ए बाई बी, ठीक। तो इसका मल्टीप्लाई इसमें करेंगे, इसमें ऐड करेंगे तो ये कैसे आएगा, A multiply B plus A upon B, ऐसा आएगा, ठीक है, ठीक। अब इसको क्या, इसको ऐसे लिख सकता हूँ ए अपॉन बी, तो ये दोनों सेम ही है, ये प्लस ही है, ठीक है। इसका इसमें मल्टीप्लाई करो, इसमें ऐड कर दो, ठीक है, तो, तो भी यही बनेगा आपका A into B plus A upon B, ठीक, ठीक है, ठीक है भाई। आगे देखो, अगर मेरे पास एक संख्या है जैसे ए इंटू ए फिर A upon B into B, ठीक, इस तरह से भी क्वेश्चन आता है। तो अपन क्या करते हैं, इसको कैसे लिख सकता हूँ, A A plus A upon B into A, ठीक। यह है जो अपन इसको ऐसे लिख सकते हैं, ये बिल्कुल ऐसा ही है, इसको डायरेक्ट नहीं काट सकते हैं जब तक इसका मल्टीप्लाई यहाँ नहीं होगा, इसको अपन इससे नहीं काट सकते हैं। अब अपन इसको फिर लिखने का तरीका सेकंड ये है, इसको पूरे को इस तरह से लिख सकते हैं, फिर इसका मल्टीप्लाई इसमें करो A A into B plus A upon B और ये पूरे का बी। अब अपन इसको आराम से काट सकते हैं, तो इसका आंसर आएगा A A into B plus A, ठीक। इसको डायरेक्ट नहीं काटा जा सकता, ठीक है। तो अपन एग्जाम्पल लेते हैं, चलो ठीक है एग्जाम्पल लेते हैं इसका। ये देखो क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है टू पूर्णांक वन बाई टू, टू पूर्णांक one by two plus three पूर्णांक one by four plus x plus two पूर्णांक वन बाई थर्ड इक्वल कितना है, थर्टीन पूर्णांक फाइव बाई ट्वेल्व, ये बोल रहा है, ठीक है। आगे देखो, क्या मैं इस क्वेश्चन को plus sorry one by two three पूर्णांक one by four plus x plus two पूर्णांक वन थर्ड इक्वल कितना है, थर्टीन पूर्णांक फाइव बाई ट्वेल्व, ऐसे लिख सकता हूँ। ठीक ठीक है, इसका मल्टीप्लाई यहाँ करो, ये कितना आएगा फाइव बाई टू, इसका मल्टीप्लाई यहाँ करो कितना आएगा थर्टीन बाई फोर एक्स, ये कितना हो, इसका मल्टीप्लाई इसमें करो कितना हो जाएगा, इसका मल्टीप्लाई इसमें किया मैंने तो ये आएगा छः ने एक सेवन बाई थ्री इक्वल कितना है, इसका मल्टीप्लाई इसमें करूँगा तो कितना आ जाएगा, इसका मल्टीप्लाई इसमें करूँगा तो ये आएगा बारह तेरह छत्तीस तीन बारह तीन पंद्रह प्लस पाँच ट्वेल्व, यही आएगा, ये आएगा, बिल्कुल यही आएगा साहब। ठीक ठीक है, अपन ठीक है, ठीक, कितना आ जाएगा eleven six one by twelve, यही है। ठीक ठीक है, अब देखो अपन क्या करते हैं, इन तीनों का मैं एलसीएम ले लेता हूँ, दो चार और इसका, इसका कितना है ट्वेल्व, यही है। ठीक है, इसका एलसीएम लिया कितना आएगा थर्टी और इसका तीन थर्टी नाइन, फिर इसका इसमें करो चार अट्ठाईस, फिर प्लस और एक्स, ये कितना आएगा वन सिक्स वन ट्वेल्व, यही आएगा। इनका जोड़ के इधर ले जाओ, कितना आएगा इन नौ और आठ कितना हो गया सत्रह, ठीक, नौ और आठ कितना हो गया सत्रह, और ये कितना हो गया छः ने दो आठ ट्वेल्व। ठीक, डायरेक्ट मैं उधर शिफ्ट कर दिया। अगर वो नहीं करो तो ऐसा करो इन जोड़ के ट्वेल्व प्लस एक्स इक्वल कितना वन सिक्स वन ट्वेल्व, इसको अभी मत लिखो, आराम से समझो। ठीक ठीक है, ये इधर आएगा कितना आएगा एट्टी सेवन अपॉन ट्वेल्व, उधर ले गया मैं। ठीक है, कितना आएगा फोर सेवन ट्वेल्व, यही है। ठीक है, एक्स की वैल्यू कितनी है यही है। अगर मैं इसको दो से काट देता हूँ तो कितना जाएगा दो तिया छः, दो सात चौदह, कितना आया सिक्स टाइम। ठीक, क्या ये आ रहा कहीं, ये कहीं आ रहा क्या, नहीं आ रहा। ठीक है, अपन देखते हैं। ठीक है, थोड़ा करेक्शन कर लिया इसमें, ऐसे आएगा और ये आएगा सोलह अपॉन थ्री, आंसर ये है। अब देखो इसको, इस क्वेश्चन को एक टाइप से और बना सकते हैं अपन। क्या इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ जैसे ये क्वेश्चन है अपने टू पूर्णांक टू बाई टू, थ्री पूर्णांक वन बाई फोर एक्स और ये कितना है टू पूर्णांक वन थर्ड थर्टीन पूर्णांक फाइव बाई ट्वेल्व। इसको एक तो इस मेथड से कर लें, सेकंड मेथड से, जैसे इसको क्या मैं ऐसे लिख सकता हूँ one by two plus three plus one by four plus x two plus one third, ये कितना है thirteen plus five by twelve, क्या ऐसे लिख सकता हूँ। ठीक, अब अपन इन सभी को जोड़ लो, ये आसान हो जाएगा। इसको इन तीनों को जोड़ो तो कितना हो गया पाँच और दो कितना हो गया पाँच और दो कितना, सेवन प्लस ये एक्स, और अब ये वन बाई टू बचा, वन बाई फोर बचा, वन थर्ड बचा, ठीक। ये कितना है, थर्टीन, थर्टीन पूर्णांक one by twelve, five by twelve sorry, ठीक, ठीक है। ये प्लस ले लिया। अब क्या करते हैं अपन, ऐसा करते हैं कि सेवन में से थर्टीन गया, ये बाद में कर लेंगे, ये कितना है एक्स, ठीक, कितना आ रहा है, ये आएगा, इसका अगर मैं एलसीएम लूँ तो ये आएगा सिक्स थ्री और ये फोर, तो सेवन प्लस एक्स प्लस कितना आएगा थर्टीन अपॉन ट्वेल्व इक्वल कितना है thirteen plus five by twelve, ठीक है, ठीक। अब मैं क्या करता हूँ कि इसमें से ये गया, कितना आएगा x plus thirteen minus seven plus five by twelve minus thirteen upon twelve, ठीक है, एक्स इक्वल ये आया, या सिक्स माइनस ये कितना आएगा, कितना आएगा आठ अपॉन ट्वेल्व, कितना हो जाएगा चार दूना आठ, चार तिया बारह, कितना आएगा छः तिया अट्ठारह, अट्ठारह में दो गए तो सोलह बाई थ्री। इसको इस तरह से भी कर सकते हैं, एक ही क्वेश्चन को दोनों मेथड से इस तरह से कर लेते हैं, लेकिन ये आसान बनेगा, ये आसान नहीं होगा। इसमें अपने को जोड़ गुणा घटाव ज़्यादा करना पड़ेगा और इसमें हमेशा कम करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये वाली मेथड आपके लिए बेटर होगी। देखो इसमें क्या करते हैं, मैंने क्या कहा था कि इसमें डायरेक्ट ऐसे लिख लो इसको कि वन पूर्णांक, ये वन पूर्णांक वन बाई टू, इलेवन पूर्णांक one by two, one hundred eleven one by पूर्णांक टू, इसमें one thousand one hundred eleven पूर्णांक वन बाई टू, ठीक है। तो इसको ऐसे लिख सकता हूँ one plus one by two plus eleven plus one by two, लीजिए कितना है one hundred eleven plus one by two या one thousand one hundred eleven plus one by two, ऐसा लिख सकता हूँ, ठीक है, ठीक, ठीक है। अब मैं अलग अलग जोड़ लेता हूँ, एक दो तीन चार, चार, फिर यहाँ कितना है एक दो तीन, फिर यहाँ तीन आया, फिर यहाँ कितना एक दो, फिर यहाँ एक एक, फिर प्लस ये कितनी बार है one two three four, four time, four time one by two, यही है। अगर मैं इससे इसको काट दूँ, ठीक है, four time one one by two, तो वन बाई टू से फोर गया, तो कितना one two three four plus two, यह आएगा वन टू थ्री सिक्स, यही आंसर इसका। इसको डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हैं, ये बिल्कुल यहाँ प्लस ही है, यूँ समझो, इसको लिखने का तरीका ये भी है, ठीक है, ठीक। आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, अगला क्वेश्चन बोल रहा है, देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, कि five plus two by five, eight plus one by four minus six plus one third, ऐसे लिख लूँ। पहले इन इनको जोड़ लो, कितना है पाँच ना आठ तेरह, तेरह में से छः गए तो कितना बचा, तेरह में छः गए तो सात बचा, ठीक। फिर plus two by five plus one by five plus one third, ठीक, यही है। लेकिन अब देखो यहाँ पे माइनस है, ठीक है, यहाँ पे ये माइनस है तो ये माइनस अंदर भी जाएगा तो यहाँ पे माइनस आएगा, ठीक है, ठीक है, यहाँ माइनस अंदर भी आएगा तो ये कितना बचा माइनस का। अब सेवन प्लस इन सभी का एलसीएम लो, कितना आया, इन सभी का एलसीएम आएगा सिक्सटी, ये कितना आएगा बारह, बारह दूना चौबीस, ये कितना आएगा पंद्रह, यहाँ पंद्रह, फिर यहाँ कितना बीस, ये बीस, ठीक, ये आएगा seven plus seven plus minus twenty upon साठ, यही है। इसमें से ये गया तो कितना बचा, नौ में से ज़ीरो, तीन में से एक अपॉन सिक्सटीन, ठीक, ठीक है, ठीक। देखो अब ये क्या है, seven plus ninety upon sixty, यही है। तो कौन सा आ रहा, यही, ये प्लस है तो इसको ऐसे लिख सकता हूँ सेवन पूर्णांक नाइन्टी अपॉन सिक्सटी, ये लिख सकता हूँ, यही इसका आंसर है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल तरीके से बता रहा हूँ, है ना। चलो ठीक है, आगे देखो अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि x minus फिर बड़ा ब्रैकेट y minus फिर मझिला z minus x minus y minus z, यही है। मैंने क्या कहा था, सबसे पहले ब्रैकेट सोल्व करते हैं जो कि स्मॉल होगा, उसके बाद में स्मॉल ब्रैकेट, उसके बाद में मझिला क्वेश्चन ब्रैकेट, उसके बाद में बड़ा ब्रैकेट। सबसे पहले अपने को छोटा ब्रैकेट लेना है। यहाँ कितना है x minus y minus z, ठीक है, इसको ओपन करूँगा तो x minus y minus z, इसको अगर मैं ओपन करूँगा तो ये इसके साइन चेंज हो जाएंगे, प्लस वाई प्लस जेड, ठीक। फिर मझिला क्वेश्चन, फिर बड़ा क्वेश्चन ब्रैकेट। अब क्या करते हैं, अब इसको ओपन करते हैं तो y minus Z फिर plus x minus y minus z, बड़ा ब्रैकेट, ठीक, ठीक है। यहाँ y से एक y से प्लस का y से माइनस का y cut गया, ठीक है।
ठीक ठीक है। अब देखो अब क्या करते हैं, यहाँ कितना आएगा, फिर यहाँ से बड़ा ब्रैकेट ओपन करती है माइनस का, फिर अंदर जाएगा जेड का, फिर ये आएगा माइनस, फिर ये आएगा प्लस का जेड, ठीक है, ठीक ठीक है। अब देखो यहाँ से माइनस का से माइनस, ठीक ठीक है। अब क्या करते हैं अपन, ठीक है, तो अब देखो इसमें क्या होता है, प्लस का एक से माइनस का एक गया तो बचा कितना है, टू जेड। आपका आंसर ये टू जेड आएगा, ठीक है। यहाँ थोड़ा मिस्टेक हो गया था, है ना, थोड़ा मिस्टेक हो गया था। देखो इसमें क्या बोल रहा है कि सबसे पहले तो अपन क्या करते हैं, टू सॉरी सबसे पहले मैंने क्या बताया था कि आपको ब्रैकेट सोल्व करना है, उसके बाद में डिवाइड, उसके बाद मल्टीप्लाई, उसके बाद प्लस, उसके बाद डिवाइड माई सब्ट्रैक्शन, ठीक ठीक है। तो इनमें सबसे पहले अपना को क्या सोल्व करना, मल्टीप्लाई फिर प्लस का, तो ऊपर आएगा टू प्लस फोर, ठीक है, अपॉन कितना आएगा, इसका इसमें डिवाइड करो तो वन इंटू टू, तो ये टू आ जाएगा। फिर ये डिवाइड, पहले सबसे पहले ओप सोल्व करते हैं इनका, ठीक है, इन दोनों मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, ये divide one by four upon ये कितना आएगा, वन बाई टू प्लस ये आएगा वन बाई फोर, ओप को सोल्व करते हैं, ठीक ठीक है। अब क्या करते हैं कि टू प्लस सिक्स या थर्ड डिवाइड, ये कितना होगा, वन बाई टू नीचे आएगा ऊपर चला जाएगा, ठीक है, तो कितना आ जाएगा, ये डायरेक्ट वन बाई टू ऊपर चला जाएगा तो यह फोर अपॉन टू और ये दोनों का एलसीएम लेके चार, तो ये कितना आ जाएगा थ्री, ठीक ठीक है। ये आपका ऊपर चला जाएगा six by six divided by ये चाहे सोलह अपॉन सिक्स, ठीक, ये ऊपर चला जाएगा, ये इसके पास आ जाएगा, ठीक है, ठीक। अब ये सिक्स बाय टू ये आएगा सोलह अपॉन सिक्स, ठीक, ये सिक्स ऊपर चला जाएगा थर्टी सिक्स अपॉन ये सोलह दूना बत्तीस आ जाएगा, ठीक, चार नम छत्तीस, चार आठ बत्तीस, नौ बटा आठ, आपका आंसर यही है, ठीक ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, क्वेश्चन बोल रहा है इस प्रकार के क्वेश्चनों को कैसे सोल्व करते हैं। जैसे देखो ये क्या लिखा, नाइन पूर्णांक ninety eight upon ninety nine into ninety nine, ठीक। अब अपन डायरेक्ट इसको काट नहीं सकते, मैंने पहले ही बताया था, इन दोनों को अपन काट नहीं सकते। सबसे पहले क्या करना पड़ा, इसका मल्टीप्लाई करो, इन, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इसमें ऐड करो, उसके बाद में अपन इससे काट सकते हैं। तो इसको लिखने का तरीका ये देखो, ये multiply ninety nine plus ninety eight upon ninety nine into ये क्या है नाइन्टी नाइन। मैंने कहा क्या कहा था कि ये पूरा कोष्टक में रहता है, तो इससे अब इसको काट सकते हैं अपन, ठीक है। अब इसको अपन क्या लिख सकते हैं, इसको लिखने का तरीका क्या मैं नाइन इसको थाउजेंड लिख दूं माइनस वन कर दूं, फिर वही, फिर मल्टीप्लाई में ये है प्लस नाइन्टी एट में ये है, इसका इसमें मल्टीप्लाई करो, ये कितना आएगा ninety nine thousand minus ninety nine plus ये आएगा ये नाइन्टी एट है ना, तो ये आएगा नाइन्टी एट, ठीक। इसका इसमें मैंने क्या किया, अब क्या करते हैं नाइन्टी नाइन थाउजेंड माइनस, ये क्या है, ये प्लस का ये माइनस का, इसमें से इसको माइनस करो तो माइनस वन आएगा, इसमें तो घटा दो nine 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 eight nine, यही आपका आंसर है, ठीक है, यही आपका आंसर है। चलो ठीक है, चैनल को लाइक शेयर करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you everyone.